नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों आज बद, मैं बताने वाला हूं कि हड्डियों को लोहे जैसा मजबूत करने वाले विटामिन के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहें। दोस्तों शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त रखने के लिए हेल्दी फूड्स की जरूरत पड़ती है। यही वजह है कि लोग पोषक तत्वों से भरपूर फूड्स का सेवन करते हैं। रोजाना की डाइट में ताज़े फल और हरी सब्जियों के सेवन से शरीर से कई बीमारियों को दूर किया जा सकता है। शरीर के किसी भी ऑर्गन के खराब होने पर पूरी सेहत पर असर पड़ता है, इसलिए जरूरी है कि शरीर के सभी ऑर्गन स्वस्थ और तंदुरुस्त रहे। विटामिन सी विटामिन सी से इम्यूनिटी बूस्ट होने के साथ ही भी हड्डियों से पोषक तत्वों को रिसने से बचाता है। कई फल और सब्जियों में विटामिन सी भरा होता है। विटामिन सी के लिए कीवी, आंवला, संतरा, नींबू आदि का सेवन करें। इन फलों के सेवन से हड्डियां मजबूत होती है। विटामिन सी के सेवन से कई बीमारियां भी मजबूत होती है और प्लस कई बीमारियां दूर भागती है। विटामिन डी, शरीर में विटामिन डी की कमी से भी हड्डियां कमजोर होने लगती है। बॉडी में विटामिन डी की कमी होने पर शरीर में कैल्शियम रुकेगा ही नहीं। विटामिन डी के कारण ही कैल्शियम को शरीर से स्टोर कर रखा जाता है। विटामिन डी की सबसे बड़ा स्रोत सूर्य की किरण है, लेकिन इसके अलावा इसकी पूर्ति के लिए टूना मछली, फोर्टिफाइड सेलेस, बादाम, शकरकंद, मशरूम और ऑरेंज जूस का सेवन करें। विटामिन के विटामिन के हड्डियों में खनिज पदार्थों की डेंसिटी को बनाए रखने का काम करता है। जिन्हें ऑस्टियोपोरोसिस हुआ है उसके लिए यह बेहद फायदेमंद है। विटामिन के से हड्डियों में फ्रैक्चर का जोखिम कम होता है, इसलिए हड्डियों को मजबूत करने के लिए आप भी विटामिन के का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी घरेलू नुस्खों और सामान्य जानकारी पर आधारित है। इसे अपनाने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।